नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोहित जायसवाल, आप देख रहे हो Technical RjM। दोस्तों आज आपको मैं बताने वाला हूं OPPO A77 में call recording किस तरह से शुरू करते हैं और अपने मोबाइल में किस तरह से आप call recording शुरू कर सकते हैं और किस तरह से कितने दिन में आप अपने मोबाइल का रिकॉर्डिंग डिलीट करना चाहते हैं, ऑटोमेटिक डिलीट कर सकते हैं, ऑटोमेटिक कितने दिन का रखना चाहते हैं, आप अपने हिसाब से इसमें सेट कर सकते हैं OPPO A77। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं किस तरह से call recording चालू करना है। डायलर बटन पे क्लिक किया, फिर थ्री डॉट पे क्लिक किया, फिर सेटिंग पे क्लिक किया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको शो करने लगेगा call recording के ऑप्शन। यहाँ पे ये दिया है call recording, तो आपको क्या करना होगा, सिंपली इस call recording पे क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको तीन ऑप्शन मिलता है। पहला ऑप्शन मिलता है आप डिलीट कितना दिन में अपना call recording डिलीट करना चाहते हैं या कभी नहीं डिलीट करना चाहते हैं, तो नेवर पे क्लिक कर देंगे तो कभी नहीं डिलीट होगा। दूसरा ऑप्शन दिया है सात दिन के अंदर आप call recording डिलीट कर सकते हो, चौदह दिन के अंदर डिलीट कर सकते हो, तीस दिन के अंदर डिलीट कर सकते हो। यानी कि जितना दिन पे आप क्लिक करोगे उतना दिन का call recording इसमें रहेगा और बाकी ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। तीसरे नंबर, दूसरे नंबर का ऑप्शन दिया है ऑलवेज call recording, यानी कि कोई भी नंबर से कॉल आए हमेशा आपके मोबाइल का call recording ऑन रहेगा। तीसरा ऑप्शन दोस्तों ये दिया है कि अगर आप चाहते हैं कि एक दो नंबर पे ही आपकी call recording हो, बाकी किसी नंबर पे call recording ना हो, तो उसी प्रकार से होगा। जो नंबर आप इसके अंदर सेव कर देंगे, ये नीचे ऑप्शन दे रहा है, इस पर आप सेटिंग कर दोगे वही नंबर पे आपकी call recording होगी, बाकी किसी भी नंबर पे call recording नहीं होगी। अगर उसके अंदर आप पाँच नंबर सेव करके रखते हो तो पाँच नंबर पे call recording होगी, अगर दस नंबर रखते हो तो दस नंबर पे call recording होगी, अगर एक नंबर रखते हो तो एक ही नंबर पे call recording होगी। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।